नमस्कार, मिशन जीनियस माइंड से Sanjiv Malik. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको थर्ड आई को एक्टिवेट करने के लिए कुछ एक्सरसाइज के बारे में बताने वाला हूँ। थर्ड आई को एक्टिवेट करने के लिए जो बहुत बेसिक सी चीज़ें आप कर सकते हैं, सबसे पहले जब आप ब्रीदिंग करें तो ब्रीदिंग करते हुए ये महसूस करें कि आपकी श्वास जब जा रही है तो केवल यहाँ से ही आपकी श्वास भीतर नहीं जा रही, बल्कि वो प्राण ऊर्जा को लेती हुई यहाँ से आपकी थर्ड आई तक, यहाँ तक जा रही है। इसको सिर्फ फील करना है, विजुलाइज करना है और प्राण ऊर्जा जो है वो यहाँ पर बढ़ती चली जा रही है। सिंपल करेंगे, बैठेंगे सीधे, अपना जो लोटस पोस्चर होता है उसमें बैठकर हाथों से ज्ञान मुद्रा बना लेंगे इस तरह से, और सीधे बैठकर श्वास को ऊपर की ओर जाता हुआ फील करेंगे, यहां तक जाता हुआ। तो ये सिर्फ विजुअलाइजेशन पर बेस्ड है ये एक्सरसाइज, और सीधी सीधी आपकी थर्ड आई को अफेक्ट करती है। इसको आप करीब करीब पांच से सात मिनट डेली कर सकते हैं। दूसरी एक्सरसाइज जो इसमें की जा सकती है वो है आंखों को बंद करके भीतर जो गोलक हैं इनको भीतर से रोटेट करना। इसमें आपने ऐसे करना है, आंखें बंद और अपने आंख के गोलों को भीतर से, पहले मैं ऊपर की ओर देखूंगा, भीतर से आंखें बंद हैं और भीतर से मैं ऊपर की ओर देखूंगा, और भीतर से ही फिर मैं राइट देखूंगा, भीतर से ही नीचे और भीतर से ही लेफ्ट और फिर ऊपर। तो आंखों को गोल घुमाना है इस तरह से, आंखों को इस तरह से गोल घुमाना है, लेकिन आंखें बंद करके घुमाना है। सिमिलरली आंखों को फिर गोल एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। पहले मैंने क्लॉकवाइज मेरी तरफ से देखते हुए क्लॉकवाइज घुमाया ऐसे, और फिर मेरी तरफ से देखते हुए एंटी क्लॉक घुमाया ऐसे। तो ये एक्सरसाइज आप अगेन तीन से चार मिनट तक कर सकते हैं। ये भीतर से आपकी थर्ड आई को एक्टिवेट करने में बहुत हेल्प करती है। एक बार फिर से समझा दूं कि थर्ड आई की जो पोजीशन है वो इन दोनों आंखों के भीतर और दोनों कानों के भी अंदर, यानी कि इन दोनों कानों से भीतर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करूं और यहां से भीतर एक लाइन ड्रॉ करूं तो यहां ये जो लाइनें जो मिलेंगी, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन जहां पर मिलेंगी, सिर की चोटी से लगभग डेढ़ दो इंच अंदर, वहां पर वो थर्ड आई का रियल पॉइंट है। तो जब आप इस एक्सरसाइज को करेंगे तो आपको वहां पर सेंसेशन होनी शुरू हो जाएगी। तीसरी एक्सरसाइज के रूप में आपने अपने आप को फील करना है कि आप इन दोनों कानों के बीच में बैठे हो और इस माथे के पीछे अपने आप को महसूस करें। इसको मैं एक मैडिटेशन की फॉर्म में भी डालूंगा। आप महसूस करें कि आप दोनों कानों के भीतर हैं और माथे के भीतर यहां पर, और उस जगह पर जब आप मौजूद होते हैं तो अपनी मौजूदगी को वहां फील करें। ऐसा करने से आपका पूरा ध्यान दोनों कानों के बीच में और माथे के पीछे और सिर की चोटी से लगभग डेढ़ इंच नीचे अपने आप को एक पॉइंट है जो थर्ड आई का पॉइंट है, जो पीनियल ग्लैंड का पॉइंट है, वहां पर आपको कुछ सेंसेशन सी होनी शुरू हो जाएगी और आपका उसमें एक्टिवेशन सा होना शुरू हो जाएगा। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, मैं एक या दो दिन की बात भी नहीं कर रहा हूं। आप समझ लीजिए अगर आप इस एक्सरसाइज को डेली करें तो आपको आठ दस दिन के अंदर अंदर ठीक ठाक से रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। एक और एक्सरसाइज जो आप इसमें चौथी एक्सरसाइज जो ऐड कर सकते हैं वो है इनहेल करते हुए प्राण ऊर्जा को क्राउन तक जाते हुए फील करना। इसको हम गुरु क्रिया भी बोलते हैं। तो इसमें इनहेल करेंगे, यहां से प्राण ऊर्जा को भीतर जाता हुआ और यहां तक क्राउन चक्रा तक जाता हुआ महसूस करें। ये दोनों चीजें इस तरह से करेंगे। प्राण ऊर्जा यहां से होती हुई भीतर होती हुई और यहां से ऊपर की ओर जा रही है और फिर यहीं से वापिस आती है और आंखों से के आगे से भीतर से ये निकलती है। जब इनहेल होती है तो यहां से अंदर और यहां से बाहर, और जब एक्सहेल होती है तो यहां से अंदर और यहां से बाहर। तो इस एक्सरसाइज को भी आप दिन में लगभग पांच मिनट के लिए, सात मिनट के लिए कर सकते हैं। तो ये एक्सरसाइज जो अगर आप पांच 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 मिनट चारों को कर लें तो आपको थोड़े ही दिनों के अंदर रिजल्ट तो आपको पहले दिन आने शुरू हो जाएंगे और थोड़े ही दिनों में आपको बहुत अच्छे वाला थर्ड आई के अंदर सेंसेशन, पल्सेशन शुरू हो जाएगा। ध्यान रखिए, जब पल्सेशन शुरू हो जाए उसको हम थर्ड आई की शुरुआत कहते हैं। एक बहुत अच्छा बिंदु है कि जब थर्ड आई में पल्सेशन होने लगी, लेकिन उस समय सावधान होना बहुत जरूरी है। मन में बहुत पॉजिटिव थॉट्स रहें, क्योंकि वो जो भी थॉट्स होंगे वो पूरे होने शुरू हो जाएंगे। इसके बाद आपको और बेहतरीन रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। थोड़ा टाइम दीजिए, मेहनत कीजिएगा, और अगर कोई भी आपको इसमें प्रॉब्लम्स आए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं या हमारे ऑफिशियल नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आपको जितने अच्छे रिजल्ट हम इसमें मिलेंगे आप आपकी उम्मीद से बाहर होंगे। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। बहुत छोटा सा, छोटी सी टिप्स के साथ हमने इसको बनाया है और इसका आप जरूर बेनिफिट उठाएं, अपने रिजल्ट्स को शेयर करें। Thank you, thank you very much.